नमस्कार साथियों, मैं अरविंद सिंह और बहुत बहुत स्वागत है आपका जो है मेरे आज के वीडियो में। और साथियों, मेरा आज का वीडियो रीजनिंग से संबंधित है और रीजनिंग में बंदर से संबंधित प्रश्न है, मतलब कि बंदर वाले प्रश्नों के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। आपने सवाल देखे होंगे, पढ़े होंगे, सुने होंगे कि एक बंदर एक पेड़ पर चढ़ता है या एक बंदर एक खंभे पर चढ़ता है और चढ़ने के दौरान वो कुछ मीटर उछलता है, कुछ मीटर फिसलता है, कुछ फीट उछलता है, कुछ फीट नीचे गिर जाता है। ऐसी स्थिति में बंदर पेड़ के या खंभे के शीर्ष पर कब पहुंचेगा? साथियों, आज आपको मैं ऐसे प्रश्नों को हल करने का बहुत ही आसान तरीका बताने जा रहा हूं, जहां से आपको बंदर से संबंधित प्रश्न, मतलब बंदर का पेड़ पर चढ़ना या खंभे पर चढ़ना, कैसे ऐसे प्रश्नों को हल करते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूं। और आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, ध्यान से देखिए साथियों, कोई सूत्र नहीं, कोई आपको फार्मूला नहीं, बिल्कुल ही मैं आसान एक डायग्राम बनाऊंगा और उस डायग्राम के आधार पर आप सवाल को दो से चार सेकंड में हल कर लेंगे। साथियों, मेरे आप वीडियो देखते हैं, मेरे वीडियो में आपने देखा होगा मेरा ये प्रयास होता है कि आप सवाल को सबसे पहले तो आप सवाल को पहचानना सीख लीजिए। दूसरी चीज़ है सवाल को प्रयास कीजिए मौखिक हल करने का। अगर मौखिक सवाल नहीं हल होता है तो आप आइए सवाल को कॉपी में या बोर्ड में पेन से आप हल कीजिए और जब आप हल भी करें तो वह सवाल भी आपका दो से चार सेकंड में हल हो जाए। एक लाइन या दूसरी लाइन में आपका उत्तर आ जाना चाहिए। ये मेरा तरीका है और ये मेरा प्रयास है आपको साथियों। आइए मेरे साथ आप बोर्ड पर, जैसा कि आप देख रहे हैं <clears throat> बोर्ड पर आपका पहला प्रश्न लिखा हुआ है, कितने समय में एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष पर पहुंच जाएगा यदि वह एक सेकंड में तीन फीट उछलता है और तुरंत दो फीट गिर जाता है? ये आपका सवाल आपको मिल गया। सवाल बंदर वाला, पेड़ पर खंभे पर चढ़ने वाला सवाल पहचान लिया। करना क्या होगा, सीधे आप बोर्ड पर आइए। अब देखिए, एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष पर पहुंच जाएगा कितने समय में? कितने समय में साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष पर एकदम ऊपर बंदर पहुंच जाएगा? मतलब कुल मिला के बंदर को साठ फीट का खंभा या साठ फीट का पेड़ है उस पर चढ़ना है। तो ये देखिए आपका, ये सबसे पहले आप ये बना लीजिए, आपका ये हो गया जीरो फीट, देखिए यहाँ पर, और ये हो गया आपका साठ फीट। आप बोर्ड पर देख रहे होंगे ये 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 पेड़ की जड़, यहाँ से शुरुआत करना है बंदर को और चढ़ते हुए ऊपर साठ फीट इस शीर्ष तक बंदर को जाना है। कितने समय में यहां से यहां पहुंचेगा बंदर, ये आपको इस प्रश्न में बताना है।
तो हम जो है सवाल को जब भी पढ़ते हैं तुरंत ही सवाल को लगाते ही पूरी दूरी का सवाल कभी नहीं लगाते। ध्यान दीजिएगा, अगर वो पूछे आपसे 60 फीट कितने समय में पहुंच जाएगा, तो हम 60 फीट पहुंचने में कितना समय लगेगा सीधे इसको हल नहीं करेंगे। अगर पूछता है कि 50 मीटर खंभे पर पहुंचने में कितना समय लगेगा, तो 50 मीटर खंभे पर पहुंचने में समय कितना लगेगा, हम सीधे 50 मीटर को हल नहीं करते। जो दूरी पूछी जाती है पूरी दूरी के सवाल को हम हल नहीं करते। अब आप ध्यान से देखिए, हमने 60 फीट का ये पेड़ बना दिया, क्लियर हो गया, ठीक है, पहुंच जाएगा। यदि वह एक सेकंड में 3 फीट उछलता है और तुरंत 2 फीट गिर जाता है। जब भी बंदर वाले प्रश्नों में आपको जो भी टोटल दूरी दी जाए, 60 फीट, 50 मीटर, 25 मीटर, उस टोटल दूरी को मान करके सवाल को लगाना शुरू मत कीजिए, बल्कि टोटल दूरी में से आप वो दूरी घटा दीजिए जो बंदर की गति करने की क्षमता है, जो बंदर की छलांग लगाने की क्षमता है, जो बंदर की उछलने की क्षमता है। उस दूरी को टोटल दूरी में से घटा दीजिए और जो बचे उतनी दूरी का आप सवाल पहले हल कीजिए। मतलब ये इस सवाल में जो है बंदर को 60 फीट लंबे पेड़ पर चढ़ना है, 60 फीट हो गया। शुरू से ही हम 60 फीट जाने में कितना समय लगेगा बिल्कुल नहीं हल करेंगे। हम इस 60 फीट में से वो दूरी माइनस कर देंगे जो बंदर की गति करने की क्षमता है, बंदर की छलांग लगाने की क्षमता है। इस सवाल को अगर आप ध्यान से पढ़िए तो बंदर की गति करने की क्षमता कितनी है, बंदर की सवाल लगाने की क्षमता कितनी है, एक सेकंड में 3 फीट उछलता है और तुरंत 2 फीट गिर जाता है। मतलब बंदर की गति करने की क्षमता 3 फीट की है। बंदर 4 फीट नहीं उछल पाता, 3 फीट उछलता है। कितना उछलता है वो? 3 फीट। अगर बंदर गिरे ना, बंदर सरके ना, तो वो क्या करेगा? 3 फीट, 3 फीट, 3 फीट, 3 फीट, 3 फीट ऐसे करके वो पेड़ पर चढ़ जाएगा, क्योंकि उसकी छलांग ही 3 फीट की है। वो 3 से ज़्यादा उछल ही नहीं पाता, वो पूरी ताकत से उछलता है। कितना उछलता है? 3 फीट, फिर 3, फिर 3, ऐसे करके चढ़ेगा। अफसोस की बात है वो बीच में गिर भी जाता है 2 फीट, इसीलिए समय उसको और लग जाता है। मतलब ये यहाँ पर बंदर की औकात कितनी है, बंदर की गति करने की क्षमता कितनी है, छलांग लगाने की क्षमता कितनी है, वो कितनी दूरी तय कर पाता है एक बार में? 3 फीट उछलता है। तो बंदर की गति करने की क्षमता कितनी है? 3 फीट। इस 3 फीट को जो है 60 फीट में से माइनस कर दिया करिए। टोटल दूरी में से बंदर की गति करने की क्षमता को घटा दीजिए। 60 में से 3 हमने घटा दिया, कितना आया आपका? 57 फीट। ये देखिए अब हम सबसे पहले सत्तावन फीट जाने में लगा समय निकालेंगे। ये सीधी सी बात है, बंदर जो है सत्तावन फीट कितने समय में पहुंचता है, हम ये निकाल लेंगे। जैसे ही इसको निकालेंगे तुरंत हमें अपने वास्तविक प्रश्न साठ फीट जाने में कितना समय लगेगा उसका आंसर मिल जाएगा, उसका उत्तर मिल जाएगा। अब हल कैसे करते हैं सत्तावन फीट के लिए, आइए बोर्ड पर आप देखिए। कह रहा है कि एक सेकंड में तीन फीट उछलता है और तुरंत दो फीट गिर जाता है। एक सेकंड में तीन फीट गया, दो फीट गिरा, तो वास्तव में गया कितना फिर वो? एक फीट। भाई एक ही सेकंड में तीन फीट उछला और तुरंत दो फीट गिर गया, तीन गया और दो गिर गया, तो तीन में से दो कम, मतलब एक। कुल मिला के वो बेचारा चढ़ा सिर्फ एक ही फीट, एक सेकंड में एक फीट। तो ये चूंकि एक फीट जाने में लगा समय बराबर कितना हो गया आपका? एक सेकंड। अभी आपने निकाल लिया कि एक सेकंड में तीन फुट उछलता है और तुरंत दो फीट गिर जाता है, तो इसका मतलब जो है वह एक सेकंड में एक ही फीट की दूरी तय कर पाया। तो एक फीट जाने में लगा समय बराबर एक सेकंड, इसलिए सत्तावन फीट जाने में लगा समय बराबर सत्तावन सेकंड। भाई एक फीट जाने में एक सेकंड, सत्तावन फीट जाने में सत्तावन सेकंड, गुड, ये आपका आ गया। अब साठ फीट देखिए यहां पर बोर्ड पर ये है, साठ से कहीं नीचे यहां होगा सत्तावन फीट, भाई तीन मान लीजिए कम होगा, ये है सत्तावन फीट। तो यहां से यहां तक जाने में कितना समय लगा? सत्तावन सेकंड। क्लियर हो गया, सत्तावन सेकंड हो गया आपका। अब जैसे ही अगला सेकंड स्टार्ट होगा अट्ठावनवां सेकंड, बंदर की छलांग कितने फीट की है? तीन फीट की, सत्तावन तीन साठ। और इस बार बंदर यहां पहुंच करके इसको पकड़ के बैठ जाएगा, गिरेगा नहीं। तो ये एक सेकंड, अंतिम वाला एक सेकंड, सत्तावन फीट जाने में सत्तावन सेकंड, इस सत्तावन सेकंड में हम प्लस एक, हर सवाल में लास्ट में आप एक जोड़ दीजिए, ये आपका आ गया अट्ठावन सेकंड। मतलब बंदर को जो है साठ फीट पेड़ लंबे पेड़ के शीर्ष पर पहुंचने में कितना समय लगेगा? अट्ठावन सेकंड। भाई सत्तावन फीट जाने में ये सत्तावन सेकंड और प्लस ये अंतिम का एक सेकंड जो तीन फीट की छलांग है, और इस बार जब वो तीन फीट छलांग लगाएगा तो पकड़कर बैठ जाएगा, गिरेगा नहीं। सत्तावन और एक अट्ठावन सेकंड। इस तरह से हम प्रश्न को हल करते हैं साथियों। अब मैं आपको एक प्रश्न और बताऊंगा तो आप और बेहतर से समझ पाएंगे। साथियों देखिए, ये आपका बोर्ड पे अब दूसरा प्रश्न है, बंदर वाला प्रश्न। सवाल को तेजी से पढ़िए आप। एक 80 मीटर ऊंचे खंभे पर एक बंदर एक मिनट में पाँच मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में दो मीटर नीचे फिसल जाता है।
खंभे के सिरे पर पहुँचने में कितना समय लगेगा? तो बंदर को खंभे के सिरे पर पहुँचने में कितना समय लगेगा, ये आपका प्रश्न है। प्रश्न को आपने तेजी से पढ़ा, प्रश्न पहचान लिया, ठीक है। चलिए इस पूरे सवाल में टोटल दूरी कितनी, टोटल दूरी कितनी, 80 मीटर का खंभा है। बना लीजिए सामने आप, ये देखिए हो गया आपका ये, ये हो गया जीरो मीटर और ये हो गया आपका 80 मीटर, ये आपका ऐसे, ठीक है ना, 80 मीटर हो गया। और ये तीर बनाइए ताकि यहाँ आपको ऐसे ही ऊपर जाना है, इसलिए हमने तीर बना दिया। ये खंभा यहाँ से चढ़ के बंदर को 80 मीटर की दूरी तय करना है। अब वो चढ़ता कैसे है ये आगे दिया हुआ, ठीक है। एक बंदर एक मिनट में 5 मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे फिसल जाता है। यानी कि सिर्फ वो छलांग मार मार के चढ़ ही जाए, गिर भी जाता है बीच में, सरक जाता है, फिसल जाता है। इसको आप समझिए ध्यान से, एक मिनट में 5 मीटर चढ़ता है, दूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे गिरता है। एक मिनट में 5 मीटर गया और दूसरे मिनट में तीन दो मीटर गिर गया। समझे? एक मिनट में 5 गया और दूसरे में 2 गिर गया। भाई 5 मीटर गया और 5 मीटर जाने के बाद 2 मीटर गिर गया, तो फाइनली वो गया कितना, 3 ही मीटर तो गया। भाई 5 गया और 2 गिर गया, 5 में से 2 कम 3 मीटर। कुल मिला के दूरी तय हुई 3 मीटर की और समय कितना गया आपका, 2 मिनट। एक तो पहला मिनट वो जिसमें 5 मीटर गया और दूसरा मिनट वो जिसमें वो गिरा 2 मीटर। तो पहला मिनट जाने वाला, दूसरा मिनट गिरने वाला, मतलब 2 मिनट। मतलब ये एक मिनट में 5 मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे फिसलता है। इससे यह बात निकल करके आती है कि वास्तव में 3 मीटर की दूरी तय करने में लगा समय बराबर 2 मिनट। भाई 5 मीटर गया और 2 मीटर सरक गया, तो गया वो कितना, 3 मीटर। ये देखिए 3 मीटर, अच्छा ठीक है। 3 मीटर जाने में समय कितना लगा, 2 मिनट। पहला मिनट जाने वाला, दूसरा मिनट गिरने वाला, 2 मिनट। ये देखिए ये आप निकाल लिया। तो क्या अब आप सीधे 80 मीटर जाने में लगा समय निकालेंगे? नहीं, मैंने आपको बताया था जब भी आप सवाल को लगाइए तो कभी भी आप टोटल दूरी को मत हल कीजिए। टोटल दूरी में से आप बंदर की गति करने की क्षमता, बंदर की छलांग लगाने की क्षमता को घटा दीजिए। यहाँ बंदर की गति करने की क्षमता कितनी है, 5 मीटर। एक बंदर एक मिनट में 5 मीटर चढ़ता है, एक मिनट में एक बार में वो 5 मीटर चढ़ जाता है। अगर वो 5 5 5 करके चढ़े तो चढ़ जाएगा, लेकिन अगले ही पल वो गिर भी जाता है। मतलब यहाँ पर बंदर की गति करने की क्षमता, बंदर की चढ़ने की क्षमता कितने हैं, 5 मीटर की है, वो हम माइनस कर देंगे। 80 में से 5 आपने माइनस कर दिया, 80 में से आपने 5 माइनस कर दिया, तो ये देखिए 80 में से 5 ये कितना आ गया आपका, 75 मीटर।
सबसे पहले हम पचहत्तर मीटर जाने में लगा समय निकालेंगे। अब तीन मीटर जाने में दो मिनट, तो पचहत्तर मीटर जाने में, आप मैथ के विद्यार्थी हैं, हैं या नहीं भी है तो देखिए तीन मीटर जाने में दो मिनट, तो इसलिए एक मीटर जाने में दो बटे तीन मिनट, पहले एक का निकाल लेते हैं और फिर आप निकालेंगे पचहत्तर मीटर जाने में लगा समय बराबर, तो दो बटे तीन गुणे आपका पचहत्तर, इसको हल कर लीजिए, ये आपका आ गया पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, ये आपका आ गया। सब बात मिनट की है तो ये भी आपका हो गया मिनट। ये पचहत्तर मीटर जाने में कितना समय लगा? पचास मिनट आपने लगा लिया। पचहत्तर मीटर जाने में कितना? पचास मिनट। अब अस्सी से नीचे यहाँ कहीं पचहत्तर होगा, पचहत्तर मीटर, ये देखिए यहाँ से यहाँ पहुँचने में पचहत्तर मीटर पहुँचने में कितना समय लगा उसको? पचास मिनट लगा। और जैसे ही अगला इक्यावनवा मिनट शुरू होगा, उसकी छलांग कितने मीटर की है? पाँच मीटर की, पचहत्तर पाँच अस्सी मीटर ये। तो यह आपका एक मिनट आप और जोड़ लीजिए, इक्यावनवा मिनट। इस पचास में हम जोड़ते हैं धन एक और ये आपका आ गया इक्यावन मिनट। ये इक्यावन मिनट। इस सवाल का फाइनली आंसर कितना आ गया? इक्यावन मिनट। इक्यावन मिनट में बंदर खंभे के शीर्ष पर पहुंच जाएगा। जब ये अंत में छलांग लगाता है तो शीर्ष को पकड़ के बैठ जाता है, सरकता नहीं है, ध्यान दीजिएगा। इस तरह से हम बंदर के प्रश्नों को हल करते हैं साथियों। ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक चीज़ आप जानिए, सवाल को हल कैसे करते हैं, कभी नहीं भूलेंगे आप। तो साथियों ये मेरा वीडियो और मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में रीजनिंग की और चीज़ें लेके आऊँगा। अगर साथियों मेरा ये वीडियो पसंद हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई भी आपको सवाल पूछना हो तो आप कमेंट में सवाल पूछ सकते हैं। थैंक यू साथियों, धन्यवाद।